हेलो बच्चों, good afternoon, good afternoon, good afternoon. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के इस क्लास के अंदर। और मेरे प्यारे बच्चों, मुझे पता है आप सभी प्यारे बच्चे काफी समय से वेट कर रहे हो कि एक कब बजेंगे, Sachin sir कब आएंगे क्लास में, और हम आज फिर से बहुत शानदार प्रैक्टिस करने वाले हैं। और मेरे पास आपके लिए एक अच्छी न्यूज भी है, वो ये कि मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन क्लास लेकर आ रहा हूं, और वो केवल और केवल CHSL पे और CGL पर बेस्ड होगी, केवल और केवल। मतलब इसके अल्टीमेट क्वेश्चन, मतलब वो क्वेश्चन गाइस जो बहुत अमेजिंग है, मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं आपके लिए परसों से। तैयार रहना और मुझे मिलना, कोई छोड़ना नहीं चाहिए। एक बजे का मतलब होता है Sachin sir, इसको बिल्कुल अपने दिमाग में डाल लो सभी बच्चे कि 1 PM means Sachin Modi sir, right? Okay, चलो स्टार्ट करते हैं session को फिर आज हमारे इस, तो ये देखिए हमारा session, और हमारे session का आज क्वेश्चन नंबर है 136, 136 नंबर का क्वेश्चन। ओहो, ये क्या हो गया? अभी हमने यूट्यूब पोल नहीं लिया था क्या? ध्यान उसे उतर गया। अभी लो, अभी यूट्यूब पोल स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, तब तक शेयर मारो, लाइक मारो सब लोग। अभी स्टार्ट करते हैं। चलो भैया स्टार्ट कर दो, हमारे बच्चे वेट कर रहे हैं। सबसे ऊपर reasoning, सबसे ज्यादा नंबर भी reasoning में, राइट? चलो इनमें से अलग क्या है ये बताओ। 45 सेकंड बहुत होंगे। अलग बताओ क्या है, what is different here, what is the right answer? D. Okay okay, <laughs> बहुत क्लियर था ये तो। चलिए देखो, the right answer of this question is option D, और 70% तक लगभग बच्चों ने सही आंसर किया है, जिसमें आंचल शर्मा, रितिका रावत एंड पूजा सैनी हमारे टॉप 3 हैं। Then 7, 15 and 18 बच्चों ने करेक्ट किए। देखिए प्यारे बच्चों, ये जो तीनों की तीनों हैं ये सिनोनिम्स हैं एक दूसरे के। क्या है ये? सिनोनिम्स हैं, यानी कि पर्यायवाची हैं।
ये तो हो गए पर्यायवाची, लेकिन ये जो है ये अलग हो गया है, राइट? अपहरण करना, अबडक्ट करना। सो द अलग जो होगा वही इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ओके, ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 137 करिए इसको। हॉकी अगर इंडिया से कनेक्टेड है तो क्रिकेट किससे कनेक्टेड होगा? इसका आंसर दीजिए। इसका आंसर क्या आएगा? क्रिकेट किससे कनेक्टेड है यहां पे? ओके ओके, सबका। चलो मेरी तरफ से मैं सोच रहा हूं ये 90% से ऊपर राइट आंसर आएगा। आपको क्या लगता है कितना परसेंट आंसर आएगा? सी, ठीक है, चलो 90% मेरी तरफ से एंड राइट आंसर मुझे लग रहा है सी आएगा। और देखो आंसर ही 66.67% इतना कम। मैं तो, मेरा तो प्रिडिक्शन फेल हुआ ही, सबका प्रिडिक्शन फेल हो गया। सो देखो अगर क्या है, हॉकी क्यों है? क्योंकि hockey is a national sport, ये नेशनल स्पोर्ट पर बेस्ड है। तो हॉकी क्या है, हमारे देश का राष्ट्रीय खेल है। तो क्रिकेट जो है वो ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल है। So the right answer of this question is Australia, यानी we can say cricket is a national sport of Australia. Okay, चलिए तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 138, 138। करेंगे सभी बच्चे इस क्वेश्चन को सॉल्व करो और भाई लाइक को शेयर भी कर दो, सभी बच्चे शेयर कर दो। गई भैंस पानी में।
ठीक है, देखो प्यारे बच्चों, the right answer of this question is option D. ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है और 28% जनता का सही आंसर है। अब आप देखिए कितने बच्चों ने करेक्ट आंसर किया। खुशी, आरजू, दिव्या, गरिमा, स्नेहिल, अनुज और पूजा, ये सात बच्चों का ही करेक्ट आंसर निकला। सही आंसर समझना चाहते हैं क्या है? देखिए, नो पावर आर मोटर, कोई भी पावर मोटर नहीं है, नो पावर इज मोटर, ये मोटर की मना है। फिर है all the switch are motor, सारे स्विच मोटर हैं, ये सारे स्विच मोटर हैं। A few power are current, और कुछ पावर क्या है, करंट है, करंट है। ठीक है, ये स्टेटमेंट है। अब देखिए पहला ये कह रहा है some switch are not power, ये कह रहा है स्विच का कुछ पार्ट पावर में नहीं आएगा। तो देखो सही कह रहा है, स्विच का कुछ पार्ट, हमें तो पता है कि ये पावर बिल्कुल मना है, किससे, मोटर से। तो प्यारे बच्चों, जब भी कोई भी दो सर्कल एक दूसरे से बाहर से मना होते हैं ना, इसका मतलब ये होता है बेटा कि ये अंदर से भी एक दूसरे से बिल्कुल मना होंगे, यानी पावर और स्विच का भी आपस में ना होगा। ठीक है, जब कोई दो सर्कल आपस में बाहर से मना होते हैं, इसका मतलब है वो अंदर से भी एक दूसरे से मना होते हैं। और जब भी केस ऐसा होता है कि पावर स्विच में नहीं जाएगा या स्विच पावर में नहीं जाएगा, यानी नो का केस होगा, तो उस केस में सम नॉट जो होता है ना प्यारे बच्चों, वो हमेशा करेक्ट होता है। इसको दिमाग में रख लो, इसको लिख लो अपनी कॉपी में, है ना। सेकंड है some current are not motor, कुछ करंट का पार्ट मोटर नहीं है। तो देखो करंट का कुछ पार्ट जा रहा है पावर के अंदर, जा रहा है ना, तो करंट का वो वाला पार्ट जो पावर में जा रहा है, पावर की तो मना है मोटर से, तो इसका मतलब ये फिक्स है कि करंट का जो पार्ट मोटर में आएगा वो कभी भी, करंट का वो पार्ट जो भी पावर में आएगा वो मोटर में नहीं आएगा। इसीलिए हमारा दूसरा भी यहां पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तीसरा है सम मोटर आर स्विच, तो देखो हमारा तो पूरा की पूरा स्विच मोटर में है, तो जब पूरा स्विच मोटर में तो हम ये कह सकते हैं कि हाँ कुछ इतना बड़ा मोटर है, इसमें ये वाला पार्ट क्या है, स्विच है, तो कुछ मोटर स्विच है। तो प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों की तीनों करेक्ट होंगे। And the right answer of this question is option D, D is the correct answer. ठीक है, है ना। चलो देखो प्यारे बच्चों, ट्रैफिक लाने वाले भी तुम हो, शेयर करने वाले भी तुम हो और अच्छे से लाइक करने वाले भी तुम हो। मेरा काम है ट्रूली बेस्ट पढ़ाना, आपको अच्छे से समझाना, मैं वो काम पूरी ईमानदारी से करूंगा, आप भी अपना काम ईमानदारी से करना।
चलिए, और आपको पता है ना कि we are coming with the SSC CGL 2023 की सीरीज लेके आ रहे हैं। सो ये सीरीज आपको डेली एक बजे मिलेगी एंड 10 बजे शिवम सर पढ़ाएंगे, 11 बजे जीके वाले मैम पढ़ाएंगी, अपने 12 बजे अपने ब्लास्टर पढ़ाएंगे, अपने मास्टर पढ़ाएंगे, और देन 1 बजे मैं आपको पढ़ाऊंगा। ठीक है, सबसे लास्ट अपन की क्लास होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, 139 करिए, अच्छे से करो। एंड देखो डी इसका सही आंसर है और 33.33% बच्चों ने यहां पे करेक्ट आंसर किया है, जिसमें नंबर 1 पे कबीर, पूजा और राजेश हैं। ये तीन बच्चे सबसे पहले आंसर किए, ये 8 हो गए और टोटल 9 बच्चों ने करेक्ट आंसर किया। तो प्यारे इसका सही आंसर क्या है देखो, सबसे पहले करना कैसे है, हाउ टू सॉल्व। अगर किसी को भी ये नहीं पता कि सर ऐसे क्वेश्चन कैसे सॉल्व होते हैं, मैं आपको तरीका बताता हूं, प्लीज सीखिएगा। पहले सारे काउंट करो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28। तो टोटल यहां पे कितने हैं, 28 हैं। 28 हैं तो क्या कर सकते हैं, सात सात के 4 सेट बना सकता हूं या चार चार के 7 पेयर बना सकता हूं। ये 28 है ना, 28 में मैं पेयर बना रहा हूं, या तो मैं सात सात के 4 पेयर बनाऊं या चार चार के 7 पेयर बनाऊं। ठीक है, अगर मैं चार चार के 7 पेयर बनाऊंगा, जैसे कि ये मैंने ब्रेक किया 4 में, ये मैंने ब्रेक किया 4 में, फिर ब्रेक किया 4 में, तो यहां पे क्या हो रहा है, सेट नहीं हो पाएगा, कोई भी पेयर मैच नहीं कर रहा है। देखो कोई भी पेयर मैच नहीं कर रहा है, मैच नहीं कर रहा ना, यहाँ पे सेकंड नंबर पे एफ आ रहा है, तो आगे कहीं सेकंड नंबर पे एफ देखने को नहीं मिल रहा, तो मतलब सात चार चार के पेयर नहीं बनेंगे, राइट। तो हम क्या करेंगे, इसी तरीके से रिजेक्ट करेंगे। अब हम सात सात के पेयर बनाएंगे, हम्म, तो सात सात के पेयर एक, सात सात के पेयर दो, सात सात का पेयर तीन, है ना, यहां पे तीन और देन चार, सात सात के पेयर हो गए। अब देखो यहां पे ए के बाद अगला बी आ रहा है ना, तो ए के बाद बी आ गया, ए के बाद बी आ गया और ए के बाद बी आ गया। ए बी सी डी आ रहा है, ए बी सी डी, तो ए बी सी डी आ गया, ए बी सी डी आ गया, A B C D E F, A B C D E F G, तो A B C D E F G, A B C D E F G, A B C D E F G, A B C D E F G. देखो ये पेयर बन गया, यानी कि हमारे पास आंसर क्या आएगा, C E A C, C E A C, G B E A, G B E A, D F D F, and the right answer of this question is option D. D is the right answer. हमें इस तरीके से करना है ऐसे क्वेश्चंस को, समझ में आ गया? तो क्या तरीका था, सबसे पहले हम इन पूरे की पूरे पोजीशंस को काउंट करेंगे, काउंट करने के बाद हम पेयर बनाएंगे, पेयर में हमें देखेंगे कि सात सात के चार या चार चार के सात बन रहे हैं। सबसे पहले हम जो सबसे कम वाला या मीडियम टाइप का है वो बनाएंगे, उसे पेयर बनाने के बाद क्रॉस चेक करेंगे, अगर वो हमें हिंट दे रहा है बन रहा है तो ठीक है, नहीं तो उसे रिजेक्ट करके दूसरे वाला पेयर बनाएंगे and will get the answer. ठीक है, इसी तरीके से आप करना और आपको हमेशा क्वेश्चंस के सही आंसर मिलेंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर 140, 140 नंबर, इसे करिए, डू इट। 140। हम्म, क्या बात है, क्या बात है, सी, ओके, तो C is the right answer. तो देखो यहां पे 74.19 और देखो कबीर, रितिका एंड कलावती शर्मा ये टॉप थ्री हैं। देन आठ, आठ और आठ सोलह, और तेईस, तेईस बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। और अगर आप मुझे टेलीग्राम पे भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो Sachin अंडरस्कोर Modi सर्च करके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे करना है। क्वेश्चन मार्क किधर है, बड़े नंबर आपको इधर दे रहा है, है ना। तो अपन क्या कर सकते हैं, अपन यहाँ पे दिमाग लगाते हैं थोड़ा सा। जैसे देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पैंतीस आ रहा है, मतलब डिफरेंस से तो हो नहीं पाएगा क्योंकि पैंतीस और बावन के अंदर डिफरेंस आ रहा है सत्रह का, और यहाँ डिफरेंस है यहाँ पे पंद्रह आ रहा है। तो ऐसे तो कह नहीं सकते कि सर सत्रह का डिफरेंस लेंगे दो कम कर देंगे, तो क्योंकि यहाँ पे डिफरेंस बहुत ज्यादा है तो नौ नहीं आ सकता, पहली बात डिफरेंस पे नहीं हो सकता ये। फिर सम ऑफ द डिजिट करके देखते हैं, सम ऑफ द डिजिट करके देखते हैं तो क्या आएगा, पांच और तीन आठ, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और दो पंद्रह, ठीक है। यानी देखो पैंतीस का तीन प्लस पांच और बावन का पांच प्लस दो प्लस पांच प्लस दो, सम ऑफ द डिजिट किया, पांच और तीन आठ और पांच और दो सात, आठ और सात पंद्रह, ठीक है। एक प्लस दो और एक प्लस छह प्लस एक प्लस छह, छह और दो आठ, छह और एक सात, सात और तीन दस, हो गया दस, यानी कि पांच और दो सात आठ नौ, यानी दो प्लस एक प्लस पांच प्लस एक बराबर नौ, तो ये सेट हो गया। इसका मतलब है सम ऑफ द डिजिट पे आ रहा है and the right answer is option C, ten is the right answer. Clear है ये, ten is the right answer. तो हम ये कह सकते हैं लॉजिक है सम ऑफ डिजिट, ये लॉजिक पर ये बेस्ड है बच्चों, है ना। चलो तो एक सौ चालीस पूरा हो गया, अब आगे बढ़ते हैं और सौ के तरफ चलते हैं। अपन सौ कर लेंगे आराम से, सौ बच्चा लाइव आ जाएगा अपनी क्लास में। अच्छा एक बताओ, आज कोई कंजूसी नहीं, कल बहुत हो गई, अब कोई कंजूसी नहीं। चलो लाइक करो, इसका आंसर बताओ बच्चों। हम्म, dictionary order, okay, dictionary order में हम्म, ए, ठीक है, बहुत प्यारे बच्चे आंसर कर रहे हैं जल्दी जल्दी। देखो सही आंसर है, मैं लगाता हूं बैट सत्तर से परसेंट ज्यादा आंसर होगा।
क्या बात कर रहे हो यार, क्या कर रहे हो ये तुम? आंसर ए कर रहे हो और यहां पे आंसर सी जा रहा है। आकाश सिंह, फ्रॉस्टी और ये बच्चे हैं, टोटल नौ बच्चों ने आंसर किया। क्या बात कर दी यार, ये तो गलत ही कर दिया तुम लोगों ने, जादू हो गया तो। तो देखो ये तो सही है, डिक्शनरी ऑर्डर में देखो तो D O D O D O D O D O D O सब सेम है। यहां एस है, यहां ओ है, यहां आर है, यहां आर है, यहां ओ है, यहां एन है। तो भैया सबसे पहले ना एन आता है, एन आता है, ये सबसे पहले आएगा कि डी ओ एन, एन पहले आता है, फिर ओ आएगा, फिर आर आएगा और देन एस आएगा, है ना। तो सबसे पहले छह आएगा, फिर दो भी आ रहा है, दो क्यों आएगा? क्योंकि एन के बाद ओ आएगा दूसरे नंबर पे, ओ के बाद एम है यहां पे और ओ के बाद आर है, यानी ये तीसरे नंबर पे आएगा। तो छह दो पांच, छह दो पांच इधर है, छह दो पांच इधर है, ये ऑप्शन कट गया, ये ऑप्शन कट गया। तो छह दो पांच तीन, तो तीसरा चौथे नंबर पे आएगा। अब देखो पांचवें नंबर पे, पांचवें नंबर पे कौन आएगा? ऑब्वियस सी बात है चार आएगा, ये पांचवें नंबर पे आएगा और ये छठे नंबर पे आएगा। तो चार आना चाहिए पांचवें नंबर पे, आ रहा है, ये सही है और ये गलत है। तो प्यारे बच्चों सही आंसर जो आएगा इसका ए होगा। क्या होगा? ए होगा। ओके ठीक है। अब आओ 142, ये कह रहा है वैन आरेख का क्वेश्चन है और इसमें सही आंसर क्या बनेगा? वेन आरेख के इस क्वेश्चन में सही आंसर क्या बनेगा? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये। हम्म <laughs> very good very good very good. देखो सही रिप्रेजेंटेशन क्या है? The right representation is option D. D is the right representation. 65.38% बच्चों ने करेक्ट आंसर किया है। एंड देखो यहां पे फ्रॉस्टी, अंकुश, ऐश्वर्या तीन तो ये हैं और टॉप थ्री है ये, फिर 15, फिर 23 हो।
तीस, चौंतीस बच्चों ने, वाह क्या बात है, मजा आ गया। देखो ये सही बात है, हमें ये रिप्रेजेंटेशन देखना है, मेल फीमेल और पर्सन। मेल और फीमेल दोनों अलग होते हैं, पर दोनों की दोनों क्या होते हैं, ह्यूमंस होते हैं, तो ये तो अलग ही काउंट हो रहा है। कैट, माउस, एलिफेंट तीनों अलग तरह के जानवर हैं, अलग ही काउंट होता है। बर्ड, फ्रॉग और स्नैक नहीं काउंट हो सकता, ये भी अलग है। अब चेयर, वाटर और वुड, तो अपन ये कनेक्ट कर सकते हैं सर ये एक वुड का पार्ट बना देंगे और कुछ चेयर ऐसी होती है जो वुड से बनती है, तो ये कह सकते हैं कि हाँ सर ये सही बात है, कुछ चेयर ऐसी है जो वुड से बनती है, कुछ प्लास्टिक से बनती है, और क्या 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 क्या, कुछ तो ऐसे तो धागे से भी चेयर बना लेते हैं आजकल, तो टेक्निकल इतना ही स्टार्ट हो गया है। और water is a different part, तो वाटर क्या हो गया, अलग हो गया है। सो, जो रिप्रेजेंटेशन आएगा वो डी का करेक्ट होगा and this is the right answer. ठीक है, है ना। आगे आएंगे 143 पे। अब देखिए 143 यहां पे आ गया। सही आंसर दो भाई, सही आंसर दो, गलत काहे दे रहे हो। ठीक है, देखो the right answer is option D और 55% बच्चों ने करेक्ट आंसर किया। अब देखो 55 में कौन समझदार 55 है हमारे, ये तो देखना पड़ेगा ना कि समझदार 55% कौन है। तो देखो दिव्या गुप्ता, स्नेहल प्रिया और पूजा सैनी। पूजा सैनी को आप हमेशा देखोगे ये मोस्ट ऑफ द केसेस में टॉप थ्री के अंदर दिख रही है, तो थोड़ा सा पढ़ लो, है ना, पढ़ लो, टॉप थ्री के अंदर आने की कोशिश करो। इसके बाद देखो एट, सिक्सटीन, फिर ट्वेंटी फोर और देन थर्टी, तीस बच्चे हैं ये, है ना। अब देखिए यहां पे ये कह रहा है which among the following word can be formed, जो बना सकते हैं using the letter of the word only once, एक बार यूज करके। पी ई आर के, तो पहली बात तो ई है ही नहीं, हटाओ इसको। तो पुपिल्स में एस है ही नहीं, हटाओ इसको। टॉक का के है ही नहीं, हटाओ इसको। एल है क्या? एल है। ओ है, ओ है। टी आई है, T I O N, T I O N है, तो ये बन सकता है, तो राइट आंसर डी आएगा। अब एक बात बताओ, हमको साहब बनना भी इनकम टैक्स ऑफिसर है, हमको साहब बनना भी डबल ए है, कस्टम ऑफिसर है, हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे भी नहीं और हम आंसर भी देंगे और फिर हम गलत भी करेंगे और फिर ओ शिट ये गलत हो गया यार, ये तो पढ़ा ही नहीं था मैंने। क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो ऐसा? अपने साथ ऐसा पाप ना करो, पहले पढ़ो। 60 सेकंड बहुत है, 3-4 क्वेश्चन कर लोगे ना, इतना टाइम है इस, इस तरह का, तो फिर धीरे से करो ना। हमको बनना क्या है? Income tax officer, custom officer, ऐसा ऑफिसर वैसा ऑफिसर, तो सही करो, है ना, तसल्ली से करो। 144, ठीक है, डू इट नाउ, इसे करो। कोलकाता, वाह वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। देखो ये समझ तो आ गया होगा कि this is based on head office, है ना, पर right answer is option C यानी न्यू दिल्ली। कितने लोगों ने दिया सही आंसर? 28% जनता का आंसर सही है और ए आंसर करें कोलकाता। पता है कई सारे ऑफिस कोलकाता में है ना, तो हमारी बहुत सारे बच्चे तो सोचते हैं हाँ मैक्सिमम कोलकाता में है, कुछ बचे चुने होंगे वो दिल्ली वहां चले जाएंगे मुंबई में और कुछ और इधर उधर चले जाएंगे, फिर बचा हुआ दिल्ली में आएगा, ऐसा सोचते हैं। पर देखो ये फ्रॉस्टी है, आरू ठाकुर और आलोक सिंह है, इनका सही आंसर है 8 और 3 11। अब देखो ये है पूरा हेड ऑफिस, एलआईसी का जो हेड ऑफिस है ना, ये हेड ऑफिस आपको मुंबई में मिलेगा। कहां मिलेगा बच्चों? मुंबई में मिलेगा। तो जब हेड ऑफिस एलआईसी का मुंबई के अंदर है तो जो आईओसीएल है वो आईओसीएल का हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली के अंदर। कहां पे? न्यू दिल्ली के अंदर है, ठीक है।
Okay, what is the right answer here? चलो अब इस क्वेश्चन को करिए। इसका तो सही आंसर आ ही जाएगा। हाँ जी, ए। क्या है ये क्वेश्चन? सोल्जर को ये कोड करेंगे, डॉक्टर को ये कोड करेंगे, तो डोनर्स आ गया होगा। हाँ, टू लेटर्स को क्रॉस करके O D E N S E, ये आसान था, right? And the right answer of this question is 70%। तो देखो स्नेहिल, अंकुश, गोविंद, तीन ये हैं, सात हो गए, सात दूना चौदह, फिर पंद्रह से लेके बाईस, फिर इकतीस तक, हो, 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 उनतालीस तक, तियालीस बच्चों ने आंसर किया। वाह क्या बात है। देखिए soldier, S O L D I E R S, soldiers, O S D L, O S D L, E I S R, E I S R. तो देखो ये क्रॉस हुआ, ये क्रॉस हुआ, ये क्रॉस हुआ और ये क्रॉस हुआ। समझ में आ गया? यानी कि डोनर्स का अगर देखना है D O N E R S, तो O D, O D, E N, E N, S R, S R. And the right answer of this question O D E N S R, option A is the correct answer, right? आगे देखो, दो दो आंसर दे रहे हैं, देने दो, दो दो दो, पर दो सही दो। <laughs> इसे सॉल्व करो। आज का सबसे आसान क्वेश्चन है ये।
क्या बात है, क्या बात है, अब सब आ गए फॉर्म में। चलो एंड करते हैं इसको, फिर स्टॉप करते हैं पोल को। The right answer is C, 98%। वाह, 7, 15, 22, 29, 37, 45, 49 बच्चों ने 50 होता होता रह गया। शाबाश। देखो ये दो जुड़े, यहां दो जुड़े, यहां तीन जुड़े, यहां तीन जुड़े, यहां चार जोड़ दो, यहां भी चार जोड़ दो, और 39 यहां पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो C is the right answer of this question, है ना। अच्छा एक बात बताओ, हम सौ से ऊपर हैं, आपका वादा आपने पूरा किया तो शतक भी लाइक का कर दें एक बार सब लोग दिल से। अगर आप मेरे को फॉलो करते हो ना, एक पीएम मतलब Sachin Modi सर, तो एक बार सभी लोग मिलके लाइक ठोक दो, 100 कर दो उसको भी सभी लोग। और क्वेश्चन नंबर 147 यहां पे है, चलिए डू इट। बढ़िया क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया, ये बढ़िया क्वेश्चन है। और वाह क्या बात है, क्या बात है, ये भी कर लिया, शाबाश, गजब है यार तुम बच्चे तो। पूजा वर्मा ने तो एक जानवर की चित्र भी भेज दिया, फोटो ही भेज दी, वेरी गुड। देखो बिल्कुल सही है, the right answer of this question is 92.86% बच्चों का सही है। आलोक सिंह, चंदन दत्ता और अंशिका पांडे, ये तीन है, 7 और 15, 23, 31, लग रहा है ये तो गया 50 से ऊपर, 39, 47, 52। वाह, वेल डन, बहुत बढ़िया। एंड बिल्कुल सही आंसर आपने किया है। This is the name of a crocodile, name of a animal, crocodile. ये पहले मुझे ऐसा लगा था कि आप ये नहीं कर पाओगे, पता है, पर फिर मैं सोचा यार चलो ट्राई तो करूं, बच्चों को देना तो स्टार्ट करूं, क्योंकि ये सीजीएल का क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है। तो पहले तो लग रहा था कि यार ये नहीं हो पाएगा, फिर ये लगा यार कोई नहीं, बच्चे डिमोटिवेट नहीं होने चाहिए, पर उन्हें सिखा तो दें, एटलीस्ट उनके दिमाग में एक चीज आएगी कि यार ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं, एटलीस्ट वो मेंटली प्रिपेयर रहेंगे, भले वो एग्जाम में क्रैक करें तो अच्छी बात है, नहीं करें तो स्किप करेंगे वो, पर गलत नहीं करेंगे, है ना। उम्मीद करता हूं पसंद आया। 148, find the number of triangle. आपको ट्रायंगल पता करने हैं और ट्रायंगल बताने कितने हैं यहां पे। How many triangle are here in this question? <laughs> Very good, hello Mansi, very good. 8 triangle निकाल दिए मेरे बच्चों ने, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अरे भाई बालकों, 8 कहां पे हैं? 6 ट्रायंगल हैं, मेरे को तो 6 ही दिख रहे हैं। 48% जनता का सही आंसर है, जिसमें फ्रॉस्टी, कनुशिका और आकाश। देन 7, 15, 23, 31 बच्चों ने करेक्ट आंसर किया है। और देखो यहां पे क्या है ये, देखो यहां पे एक ट्रायंगल तो ये मिल रहा, दिस इज वन ट्रायंगल, पहला ट्रायंगल है ना ये पहला, ओके। यहां पे देखो ये दूसरे कलर से यूज कर रहा हूं, दूसरा ट्रायंगल, दूसरा, ठीक है। यहां पे देखो ये तीसरा ट्रायंगल है, तीसरा, ओके। चौथा देखो ये चौथा ट्रायंगल है, चौथा, ये चौथा है। पांचवा देखो ये पांचवा ट्रायंगल है, पांचवा, ओके। और ये देखो छठा triangle, this is called 6 number triangle. तो टोटल कितने ट्रायंगल मिले? 6 ट्रायंगल मिले, दिखे? अभी तो दिख ही गए होंगे। तो right answer of this question is 6 triangle है, 6 अलग अलग कलर आपको यहां पे दिखाई दे रहे होंगे, जिससे मैंने आपको यहां पे बना के दे दिया है, ठीक है। चलिए 149, 149, और वन आउट, डी, सी, ओहो, हा हा। ये बहुत सारे कंजूस बच्चे अभी भी हैं, लिटरली कंजूस बच्चे हमारे, तो पता नहीं क्यों यार, हमारे SSC Wallah में इतने कंजूस बच्चे काहे होते हैं। हमारे दूसरे वाले चैनल पे देखो बच्चे इतने प्यार देते हैं ना, लाइक कर देते हैं तुरंत, ये लो सर बेस्ट क्लास, मजा आ गया। हमारे भाई बच्चा कंजूस है भैया। ओ भैया 93% तालियां आपके लिए, वेल डन, बहुत बढ़िया। देखो भाई तुमने कमाल कर दिया, शाबाश। पूजा सैनी, फ्रॉस्टी और गोविंद अग्रवाल, तीन तो ये टॉपर है। 8, ये हो गए 16, ये हो गए 24, ये हो गए 32, ये हो गए 40, ओहो 48, 56 और टोटल 60 बच्चों ने पोल में आंसर किया। मजा ही आ गया भाई आज तो, भैया मजा ही आ गया है ना। कैसे देखो, ये पहला और दूसरा नंबर को देखो, 4 प्लस 5 हो गए, तीसरा नंबर बराबर होता है 9, 4 प्लस 3 और बराबर हो गए 7, 5 प्लस 2 बराबर तीसरा नंबर, पर 6 प्लस 2 not equal to 9, right. इसका मतलब है कि first digit plus second is equal to third digit. ये लॉजिक है इस क्वेश्चन का कि पहले डिजिट जोड़ा, दूसरे डिजिट जोड़ा और तीसरे के बराबर है। 150, 150 नंबर का क्वेश्चन करेंगे, करिए 150।
D, C, okay. देखो the right answer of this question is option D. छियासठ प्रतिशत बच्चों का करेक्ट आंसर निकला। ये छह हैं, तेरह, इक्कीस, उनतीस और बत्तीस। भाई इसमें क्या करना है, हमें एक लॉजिकल सीक्वेंस देखना है। क्या देखना है? मीनिंगफुल लॉजिकल सीक्वेंस। हमें पता है कि सबसे पहले तो पेड़ होगा, पेड़ होगा, पेड़ से हम क्या करेंगे, वुड निकाल लेंगे, लकड़ी निकाल लेंगे। लकड़ी से क्या बनेगा, पेपर बनेगा। पेपर बनेगा तो पेपर कहां जाएगा, राइटर, मतलब पेपर के ऊपर राइटर लिखेगा। राइटर के पास जाने के बाद वो पब्लिकेशन जाएगी और पब्लिकेशन के बाद वो बुक बनेगी। यानी कि पांच सबसे लास्ट में आना चाहिए, बुक सबसे लास्ट में होगी, ये और ये नहीं हो सकता। अब बुक से पहले वो किसके पास आई, राइटर के पास, पब्लिकेशन के पास जाएगी, क्योंकि पब्लिकेशन ही तो बुक को छापेगा, यानी चौथे नंबर वाला और आना चाहिए, यानी ये आ रहा है। तो कभी भी इसको ऐसे ऑर्डर के अंदर सॉल्व करने से बेटर है आपको जहां समझ में आए ना वहीं से पकड़ लो, आपका आंसर आ जाएगा, बाकी सब गलत हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन आंसर करो। <clears throat> एंगल का क्वेश्चन है। सी, अच्छा, बी भी आंसर आ रहा है, सी भी आंसर आ रहा है। देखो सही आंसर तो बिल्कुल सही आपने दिया है और 80 परसेंट बच्चे करेक्ट भी हैं। इसके टॉपर देखो कौन है, रिया फैन क्लब और अनुज गुप्ता, रूबी, छह तो ये हो गए, चौदह, बाईस, तीस और छत्तीस। देखिए फॉर्मूला क्या है, एंगल का एक फॉर्मूला होता है और एंगल का फॉर्मूला क्या है, ग्यारह गुणा मिनट माइनस साठ गुणा बजे divide by two, this is the formula, है ना। तो एक घंटे और इक्कीस मिनट पे तो ग्यारह गुणा इक्कीस माइनस साठ गुणा एक डिवाइड बाई टू, यानी कि दो सौ बीस और दो सौ बीस और इक्कीस कितने होते हैं, दो सौ इकतीस। तो दो सौ इकतीस में से गए साठ डिवाइड बाई टू करेंगे तो साठ गए इधर, साठ इधर एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर डिवाइड बाई टू यानी कि पिचासी पॉइंट पांच degree. So the right answer of this question is 85.5 degree. It means the right answer of this question is C. Correct हो गया ये, डन है। चलिए एक सौ बावन नंबर कितने लाया हूं मैं, लाए तो बहुत है, बहुत बढ़िया बच्चों, कितना सोचता हूं मैं, शाबाश सचिन। चलो इसे सॉल्व करो। Reasoning का डाउट पूछना है तो यहां पे पूछ लो, Sachin underscore Modi Telegram channel आ जाओ और पूछ लो। हाँ सी, अच्छा जी, हम्म, अच्छा लॉजिक क्या लगाया आप लोगों ने, क्या सोचा इसके पीछे, क्या सोचा है सबने इसके पीछे? 95 इतने तुक्के तो नहीं लग सकते, तुमने सॉल्व किया है इसको, लॉजिक बताओ। उनतीस, छत्तीस और अड़तीस, सबका जोड़ के बराबर करना है। राम प्रकाश यादव, राम प्रवेश यादव, देखो सही है, 89 प्लस 80 आपने किया तो ये हो रहा है 169, और 81 प्लस 88 आप कर रहे हो तो भी हो रहा है 169, और अगर यहां पे भी 169 है ना तो सत्तावन का सात ये है, यानी यूनिट डिजिट में यहां दो होना चाहिए, और यूनिट डिजिट में यहां दो किसी में भी नहीं आ रहा, ना इसमें ना इसमें ना इसमें, यानी 112 जोड़ दोगे तो भी कितना हो जाएगा 169, क्योंकि यूनिट डिजिट 9 होनी चाहिए। यहां सब में 9 आ रहा है ना, है ना, तो इसीलिए so the right answer is C option. Okay, very good. एक सौ तिरपन, इसका आंसर दो। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तुमको ना हो पाएगा। और कोई गूगल नहीं करेगा, पहले बोल रहा हूं गूगल नहीं करना है। इसके बाद आज का एक होमवर्क क्वेश्चन बचेगा, लास्ट क्वेश्चन, होमवर्क क्वेश्चन। आ जाओ साहब, आ जाओ, आ, होने वाला है। देखो the right answer of this question is option B. और मुझे लगता है कि इक्कीस परसेंट का भी तुक्का ही लगा है। कौन है ये इक्कीस परसेंट, जरा नाम तो देखें हम। यश, ऐश्वर्या, रिया फैन क्लब और बाकी दस ग्यारह बच्चों ने आंसर किया। देखो तजाकिस्तान क्या है, it's a Asian, Asian country, Asian country, ठीक है। तजाकिस्तान क्या एक एशियन कंट्री है। उसी तरीके से पेरू क्या है, एक साउथ अमेरिकन कंट्री है। Okay, it's a South American country, ठीक है। तो ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है और इसी वजह से the right answer is B. Ready हो आज के होमवर्क के लिए? Are you ready for the today's homework question? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Are you ready for homework? Answer comment में देना पड़ेगा, लेकिन कमेंट में दोगे? चलो एक बार पहले तो सौ का लाइक करते हैं, हंड्रेड शतक अपना पूरा करते हैं पहले लाइक्स का, और फिर मैं आपको आज का होमवर्क क्वेश्चन देखता हूं। और वो होमवर्क क्वेश्चन का आंसर प्लीज कमेंट सेक्शन में देना है, यहां बिल्कुल भी मत देना, यहां का काउंट किया ही नहीं जाता है, है ना। कमेंट सेक्शन में आप जो आंसर डालते हैं वही काउंट किया जाएगा, वही मैं देखता हूं। यहां आप लिखेंगे मैं देख भी नहीं पाऊंगा। ओके ठीक है, तो शतक पूरा करो। और ये क्वेश्चन है, कागज, लकड़ी और लोहा इनमें से किससे कनेक्टेड है, ठीक है। चलिए तो ये देख लेना। और साथ में बच्चों आपके लिए सीजीएल के लिए बहुत अल्टीमेट हम टारगेट लेकर आ रहे हैं दो हज़ार तेईस टीयर वन को लेकर के सीजीएल का, तो ये प्लीज देख लीजिएगा। और आज के टॉपर देखना चाहते हो, ये लिस्ट है आज के लीडर बोर्ड की, ये लिस्ट आप देखिए।
है ना। This is the list of the day, ये हमारे आज की लिस्ट है। सो यहां देख पा रहे हो सबके नाम इस तरीके से टोटल लिस्ट है यहां पे, ये देखो, है ना। कल फिर से हम एक बजे मिलेंगे। पांच, दस, पंद्रह, अठारह, पच्चीस, बत्तीस, उनतालीस, छियालीस, तिरपन, सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स, सेवेंटी फोर, ओहो, एट्टी वन, क्या ये लिस्ट ऊपर बढ़ती रही है, ninety, ninety six, hundred and two, hundred and five, total एक सौ पांच बच्चों ने, ठीक है, बहुत बढ़िया, काफी बढ़िया आपने परफॉर्म किया, ठीक है। और उम्मीद करता हूं सेशन आपको पसंद आया, सेशन आपको अच्छा लगा। ये सेशन आपको कैसा लगा एक बार बताएंगे। उम्मीद करता हूं वैसे तो आपको बहुत ही बेहतरीन लगा होगा सेशन, क्वेश्चंस आपको पसंद आए होंगे, क्वेश्चन का लेवल आपको पसंद आया होगा, और आप ये सारी बातें मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। मैं वेट कर रहा हूं आपके कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए, तो थैंक यू, थैंक यू प्यारे बच्चों, bye bye guys, take care.